आप देख रहे हैं JK News Today और मैं हूं रमन सैनी। kashmir घाटी में G20 की होने वाली बैठक पर आज चैम्बर ऑफ कॉमर्स Jammu की तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई, जिसमें ये अनुरोध किया गया कि अगर जो डेलीगेट्स kashmir घाटी में G20 summits में हिस्सा लेने के लिए आ रहे हैं, उन्हें अगर Jammu के भी कुछ हिस्से दिखाए जाएं तो वो jammu kashmir में टूरिज़्म के लिए और बेहतर होगा।
ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है, जो G20 summit जो है, जो Jammu और kashmir यूटी में होने जा रहा है, स्पेशली मैं ये कहूँगा कि भाई जिस तरह से हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी ने ये सोच करके कि Jammu और kashmir जो है, जो हमेशा एक टारगेट रहा है हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ का कि भाई यहाँ पर किस तरह से अभी पीसफुल जो है एरिया नहीं है, डिस्टर्ब एरिया है, उसी को देखते हुए G20 जो है Jammu और kashmir यूटी में रखा गया है, जिसमें डिफरेंट कंट्रीज से बहुत सारे डेलीगेट्स जो हैं वो यहाँ पर आएंगे, विजिट करेंगे और वो देखेंगे कि Jammu और kashmir जो है वो बिल्कुल आज की डेट में एक पीसफुल प्लेस है। यहाँ हज़ारों नहीं लाखों की तादाद में लोग विजिट कर रहे हैं, टूरिस्ट यहाँ पर आ रहे हैं और किस तरह का माहौल जो है Jammu और kashmir यूटी में आज है ये बताया जाएगा। G20 में आने वाले जो डेलीगेट्स हैं वो सिर्फ यहाँ का माहौल ही नहीं देखेंगे, नहीं बल्कि आने वाले समय में इसका इफेक्ट जो है वो ट्रेड पे, कॉमर्स पे और स्पेशली मैं ये कहूँगा कि टूरिज्म सेक्टर पे होने वाला है, क्योंकि जब वर्ल्ड में एक मैसेज आएगा कि Jammu और kashmir जो है वो एक सेफर प्लेस है टू विज़िट, तो मुझे लगता है कि हज़ारों नहीं लाखों की तादाद में लोग जो हैं Jammu और kashmir को विज़िट करेंगे। LG साहब जो हैं स्पेशली इस इवेंट की सक्सेस के लिए लगे हुए हैं और मुझे लगता है कि ये जो इवेंट होगा, जो समिट होगा, वो सक्सेसफुल होगा। यहाँ पर जो लोग आएंगे वो एक मैसेज लेकर के जाएंगे वर्ल्ड में कि यहाँ पर किस तरह से प्यार जो है वो बांटा जा रहा है। मैं आपके माध्यम से यूनियन गवर्नमेंट को एक रिक्वेस्ट ज़रूर करना चाहता हूँ कि जो भी डेलीगेट्स जो हैं वो kashmir में आने वाले हैं, अगर पॉसिबल हो क्योंकि Jammu और kashmir जो है एक यूटी है, लेकिन Jammu प्रदेश जो है उसमें भी बहुत सारे एक ऐसे एरियाज़ हैं जो वर्ल्ड फेम के एरियाज़ हैं। मुझे लगता है कि अगर वो यहाँ पर विज़िट करेंगे तो यहाँ से भी एक मैसेज जो है वो जाएगा कि Jammu और kashmir जो है एकजुटी रहते हुए किस तरह से Jammu जो है वो पिलग्रिम टूरिस्ट के लिए यहाँ पर मशहूर है और kashmir में जिस तरह का एक क्लाइमेट है और एक पीसफुल प्लेस जो है Jammu और kashmir यूटी है। मैं आपके माध्यम से यही कहना चाहूँगा कि सभी मिलकर के हम इस G20 summit को किस तरह से सक्सेसफुल कर सकें उसकी कोशिश होनी चाहिए। और एक मैसेज जो है, जो लोग ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई Jammu और kashmir में जो समिट हो रहा है उसमें कुछ चीज़ों को इग्नोर किया जा रहा है, मैं समझता हूं कि भाई उन लोगों को ये बात ज़रूर सोचनी चाहिए। जब बात जो है इंटरनेशनल लेवल की हो तो हमारी सोच जो है वो यही जानी चाहिए कि हम भारत का हिस्सा हैं। Jammu और kashmir जो है एक भारत का हिस्सा है और Jammu और kashmir एक यूटी है। समिट कहीं भी हो हम इसका वेलकम करेंगे और आने वाले दिनों में हम यही चाहेंगे कि यहाँ पर ट्रेड जो है वो भी इम्प्रूव हो, उनका ट्रेड हमारे लोगों का, यहाँ पर इंडस्ट्रीज जो हैं वहाँ पर इन्वेस्टमेंट आए और टूरिज़्म सेक्टर जो है स्पेशली जो Jammu kashmir का, मुझे लगता है कि अगर टूरिज़्म सेक्टर जो है इम्प्रूव होता है तो यहाँ पर Jammu और kashmir की स्थिति आने वाले दिनों में काफ़ी चेंज होगी। और हमें इस समिट से उम्मीद है कि इन सब सेक्टर्स पे गवर्नमेंट जो है वो ध्यान देगी और इंटरनेशनल एक मैसेज जो है वो जाएगा और इससे यहाँ पर इन्वेस्टमेंट भी आएगी। धन्यवाद।
अरुण जी, जिस तरह से आपने कहा कि Jammu में भी विजिट होना चाहिए, इस तरह से जी ट्वेंटी के जो डेलीगेट्स आ रहे हैं, आपको क्या लग रहा है कि जो टूरिज्म पर ये बैठक हो रही है और jammu kashmir टूरिज्म की स्टेट जो है वो मानी जाती है, तो इस तरह की अगर मीटिंग्स kashmir घाटी में हो रही है, टूरिज्म में कितना इजाफा होगा, आपको क्या किस तरह से लग रहा है?
देखिए, ये जो समिट हो रहा है स्पेशली ये दिखाने के लिए भी है। इसके दो पर्पस हैं।
एक तो ये है कि पूरा हिंदुस्तान नहीं, पूरा वर्ल्ड जो है इस बात को समझे कि Jammu और कश्मीर यूटी जो है एक है और कश्मीर जो है किसी भी वजह से डिस्टर्ब नहीं है। और मैं समझता हूँ कि जब लोग कश्मीर को विज़िट करेंगे, क्योंकि आज जो हमारा टूरिस्ट सेक्टर है, अगर उसकी मैं बात करूं तो मुझे लगता है कि जो लोग कश्मीर में जाते हैं, बहुत सारे लोग Jammu में भी आएंगे और Jammu से भी एक मैसेज जो है वो लेकर के जाएंगे कि Jammu में भी बहुत सारी ऐसी जगहें हैं जिनको विज़िट किया जा सकता है।
महबूबा मुफ्ती का एक बयान सामने आया जिसमें उन्होंने कहा है कि हरासमेंट हो रही है इस मीटिंग के चलते, कश्मीर घाटी को एक जेल की तरह तब्दील कर दिया है। इस तरह के बयानों को किस तरह से देखते हैं आप?
देखिए, मैं पॉलिटिकल जो भी स्टेटमेंट्स हैं मैं उनके ऊपर कोई कमेंट नहीं करना चाहता, लेकिन मुझे लगता है कि भाई हर एक को ये बात समझ में आनी चाहिए कि हमें जब बात जो है अगर इंटरनल मैटर हो, अगर बात हो जम्मू कश्मीर यूटी की, तो स्टेटमेंट अलग होते हैं। जब बात हो हम इंटरनेशनल लेवल पे कोई बातचीत करने की कोशिश कर रहे हैं तो उसमें कम से कम हमें ये बात सोच करके स्टेटमेंट देना चाहिए कि हमारा जो मैसेज है, क्योंकि पब्लिक जो है वो आज की डेट में ऐसे स्टेटमेंट्स जो हैं उनको कोई तरजीह नहीं दे रही। तो मुझे लगता है कि ऐसे स्टेटमेंट देने से पहले ज़रूर सोचना चाहिए कि हम लोग जो हैं वो किसका भला करने के लिए ये ऐसे स्टेटमेंट दे रहे हैं, या सिर्फ और सिर्फ एक मन बनाया हुआ है कि हमें क्रिटिसिज्म करना है, तो ऐसे स्टेटमेंट दिए जा सकते हैं।
जिस तरह से जो बात आपने कही कि Jammu Jammu में भी जी ट्वेंटी के डेलीगेट्स का यहाँ पर दौरा होना चाहिए, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने भी इससे पहले कहा था कि ये मीटिंग कश्मीर घाटी में कराई जा रही है, Jammu को क्यों अछूता रखा गया?
पानी देना। मुझे लगता है कि भाई अब जो चिंता है पहले भी ऐसी ही चिंता रहनी चाहिए और आगे भी ऐसी ही चिंता रहनी चाहिए। और मेरा एक मानना है कि अगर कश्मीर में डेलीगेट्स आते हैं तो Jammu में भी मुझे लगता है बहुत सारे लोग विज़िट करने के लिए तैयार होंगे। उनको भी ये बात समझ में आएगी कि Jammu और कश्मीर यूटी, जब आपके पोर्टल पे एक चीज़ आएगी जम्मू और कश्मीर यूटी, तो मुझे नहीं लगता है कि इस तरह की बातों से कोई कोई मतलब बनता है। आज हमें इसी बात को सोच करके, इस बात को ध्यान में रख करके हमें अपने स्टेटमेंट देने चाहिए कि जम्मू और कश्मीर में ये नए रास्ते खुलने लगे हैं, तो उन रास्तों की तरफ हमें ध्यान रखना चाहिए, ना कि हमें हर वक्त जो है वो क्रिटिसिज्म की तरफ चलना चाहिए।
अनुज जी, इस मीटिंग से अगर सबसे ज़्यादा कहीं परेशानी है तो वो पाकिस्तान को हो रही है, और पाकिस्तान कई लेवल के मंच पर भी इस तरह की बात का अ, मुद्दा उठा चुका है, विरोध कर चुका है इस बात को लेकर। जो हालात इस समय जम्मू कश्मीर के अंदर हैं, जैसे पुंछ रजौरी में भी हाल ही में जो आ, हमले हुए जिसमें हमारे देश के जवान जो हैं वो शहीद हुए हैं, तो एक कोशिश हमेशा पाकिस्तान की ये रहेगी कि इस इवेंट को, इस को डिस्टर्ब करने की कोशिश की जाएगी। तो
हमारे हमारी फोर्सेस जो हैं, मुझे नहीं लगता है कि भाई आज जिस तरह का एक जो हमारे फोर्सेस ने जिस तरह से पूरा एक कॉर्डन किया है और हर तरफ उनकी नज़र है कि कोई भी ऐसा इंसिडेंट जो है वो यहाँ पर ना हो। और पाकिस्तान को हम क्या कहें कि उसकी तो नेचर ही ऐसी है, उसके घर में वहाँ लड़ाइयाँ चल रही हैं, वहाँ पर किस तरह से और एक अनसर्टेनिटी जो है वो पॉलिटिकली भी है। और आज की डेट में हम उनकी ना ही बात करें तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि उनका घर जो है वो टूट रहा है, वो हमारे घर में नज़र बनाए हुए हैं। मुझे नहीं लगता है कि किसी भी वजह से वो सक्सेसफुल हो पाएंगे।
चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्रेसिडेंट अरुण गुप्ता ने आज कहा कि जब आपकी स्टेट यूटी में इतना बड़ा इंटरनेशनल इवेंट हो रहा हो तो ऐसे में आपको बयानबाजियों से बचना चाहिए। कहीं ना कहीं उनका इशारा ठीक महबूबा मुफ्ती की तरफ था, जिन्होंने कल कहा था कि kashmir घाटी को जी ट्वेंटी समिट के चलते जेल में तब्दील कर दिया गया है और लोगों को काफ़ी हरास किया जा रहा है। कैमरा पर्सन काकाराम के साथ Raman Saini, JK news today, Jammu.